हेलो गाइस, तो जिसका हमें वेट था EPFO SSA की वैकेंसी जो है वो साइट पे आ चुकी है, आप लोग जाके देख सकते हैं। अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है कि इस बार जो आपका EPFO SSA का एग्जाम है वो IBPS कंडक्ट नहीं करवा रहा है, वो करवा रहा है NTA, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ये एग्जाम आपका कंडक्ट करवाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है, तो याद रखिएगा जब IBPS एग्जाम्स कंडक्ट नहीं करवा रहा है तो एग्जाम्स जो है वो ऑब्वियसली बैंक एग्जाम्स पैटर्न से थोड़ा डिफरेंट होगा। एनटीएस को कंडक्ट करवा रहा है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ठीक है। और क्या क्या इसमें है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो आपका सबसे पहला पॉइंट ये दिया गया है कि आप फॉर्म फिल कर सकते हैं ओनली ऑनलाइन मोड में, ठीक है। ऑनलाइन मोड में ही आप लोग फॉर्म कर सकते हैं, उसी मोड में आपका फॉर्म, फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट किया जाएगा ओनली ऑनलाइन मोड में, ये इसमें बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट उसमें क्या बोला गया है वो देख लेते हैं। फॉर्म फिल करने की डेट देख लेते हैं। 27 मार्च से 26 अप्रैल तक फॉर्म फिल करने की डेट है, तो आपने इस बीच में अपना फॉर्म फिल कर लेना है। और हो सके आप तो पहले ही फॉर्म फिल कर लीजिए, लास्ट डेट का आप लोग वेट मत करिएगा, क्योंकि ऐसा मोस्टली ऐसा होता है कि लास्ट टाइम पे जो है वो साइट थोड़ी हैंग सी होने लगती है, इसलिए हो सके तो आप लोग पहले पहले ही फॉर्म फिल कर लिए, माना तो 15 अप्रैल तक आप लोग फॉर्म फिल कर लीजिएगा, ठीक है। और बात करें तो पोस्ट की, तो पोस्ट है SSA social security assistant group C की जॉब है। और स्केल पे इसकी बात करेंगे तो लेवल 5 की ये जॉब है, ठीक है। पे मैट्रिक्स क्या है, लेवल 5 SSA EPFO, ठीक है। और ये बता दिया गया है कि फॉर्म फिल करने की डेट जो है वो 27 मार्च से 26 अप्रैल है। और फॉर्म फीस की बात करेंगे तो SC, ST, PWBD और फीमेल कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन के लिए नील है, ठीक है। तो अदर कैटेगरीज जो है उनके लिए कितनी है, 700 रुपए है, ठीक है। तो इनके लिए देख लीजिएगा SC, ST, PWBD, female candidate ex serviceman nil and other categories 700। और फॉर्म फिल करने की डेट जो है डिस्कस कर ली गई है। और एग्जाम जो होगा आपका दो मोड में होगा, स्टेज 1, स्टेज 2। और स्टेज 1 कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, यानी कि जो आपका पूरा एग्जाम होगा मेन एग्जाम्स वो होगा फेज 1, और उसके बाद आपका एक कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट भी होगा, उसमें आप हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या होगा, वो सब चीजें हम डिस्कस कर लेते हैं। चलेंगे नेक्स्ट पेज में क्या बताया गया है, तो टोटल वैकेंसीज बताई गई हैं, किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज आई हैं ये बताई गई हैं हमारे नेक्स्ट पेज में, इंपॉर्टेंट है तो आप लोग उसको देख सकते हैं। मैं बता दूं आपको कैसे कैसे ये जो है वैकेंसी डिस्क्राइब की गई है, आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग इसको देख सकते हैं। तो आंध्र प्रदेश में सबसे पहले आंध्र प्रदेश है तो उसको डिस्कस कर लेते हैं। आंध्र प्रदेश में टोटल 39 वैकेंसीज है और यूआर अनरिजर्व के लिए 5 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 9 है, ओबीसी एनसीएल के लिए कितनी है, 7 है, एसटी के लिए यहाँ पे 0 वैकेंसीज हैं और एससी के लिए 8 वैकेंसीज हैं। तो ऐसे ही आप लोग अपने स्टेट बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, गोवा, हिमाचल, इसी के अकॉर्डिंग आप लोग वैकेंसीज यहाँ पे देख सकते हैं। और अदर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वैकेंसीज अलग हैं, ठीक है। तो इस टाइप की वैकेंसीज अपने स्टेट के अकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हैं किसके स्टेट में कितनी वैकेंसीज है, कौन सी कैटेगरी में। क्लियर।
और इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, E W S C S T O B C. और नेक्स्ट में क्या बताया गया है, हाँ, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। तो इसमें यह है कि must possess the bachelor degree, तो आपको किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से बैचलर डिग्री आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। जो परसुइंग डिग्री है, जिनकी डिग्री कंप्लीट नहीं हुई है, वो लोग इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते, वो लोग एलिजिबल नहीं है फॉर्म फिल करने के लिए, ऐसा इसमें बोला गया है। Must possess the bachelor degree from a recognized university as on the closing date for online registration of application, ठीक है। तो वो लोग इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते, जिनकी डिग्री कंप्लीट हो गई है वही लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट में जो है वो टाइपिंग स्पीड है 35 words per minute in English. तो इंग्लिश में 35 वर्ड्स हैं पर मिनट एंड हिंदी में कितने हैं 30 वर्ड्स पर मिनट। ये आपकी कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड की यहाँ पे बात की गई है, जो आपका सेकेंड एग्जाम है, ठीक है। सभी कुछ हो गया है यहाँ पे, ये डिस्कस हो गया है। और नेक्स्ट में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या है। एज लिमिट है आपकी 18 से 27 साल एज लिमिट है, और आप अपने एज रिलैक्शन के according ex serviceman, P W B D के अकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और नेशनैलिटी वगैरह भी आप लोग देख सकते हैं, इंडिया, तिब्बत, भूटान एक्सेट्रा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट अब है एग्जाम का सिलेक्शन प्रोसीजर, एग्जाम पैटर्न जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है। तो scheme of examination for the post of social security assistant क्या है वो देख लेते हैं। तो फेज वन एग्जाम हम डिस्कस करेंगे, जिसमें है general aptitude 30 number of question 120 marks, ठीक है। और general knowledge, general awareness 30 number of question 120 marks. तो इसी तरह से quantitative ability 30 number of question 120 marks है, और जनरल इंग्लिश विद कॉम्प्रिहेंशन कितना है 50 number of questions and 200 marks है। और कंप्यूटर लिटरेसी 10 क्वेश्चन 40 मार्क्स। तो टोटल हो गया 600 मार्क्स का और वन वन फिफ्टी आपके क्वेश्चंस हैं, यानी कि पर क्वेश्चन आपका 4 मार्क का है। और अगर निगेटिव बात करें तो उसमें जो आपका है वो कितना है 0.25 का निगेटिव है, यानी कि 4 नंबर का क्वेश्चन है तो एक नंबर आपका अगर निगेटिव है तो वो कट जाएगा, ठीक है। और जो सिलेक्शन है वो, वो किस फेज में होगा, तो वो होगा वन रेशियो टेन के फेज में आपका सिलेक्शन होगा। ये याद रखना है, सिलेक्शन जो होगा वो वन रेशियो टेन के फेज में होगा। और phase two computer skills, computer data entry test जो है वो उसके लिए मैं आपके लिए अलग से वीडियो लेके आऊंगी कि इस फेज में क्या है। फेज टू में computer skill test, computer data entry. और सबसे इंपॉर्टेंट कि कोई भी इसमें सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, तो जिस भी सेक्शन में आप लोग स्ट्रांग है, जिसमें आपको अच्छा कर सकते हैं, उस सेक्शन को आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट करके आइएगा एग्जाम में, ठीक है। तो कोई भी फिक्स आपकी सेक्शनल टाइमिंग नहीं है एग्जाम्स में, ठीक है। दोनों ही चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं, यही मेन इंपॉर्टेंट थी एग्जाम्स में। और क्वालिफाइंग मार्क्स भी हमने बोल दिया कितना है और कितने में सिलेक्शन लेंगे, तो वन रेशियो टेन के में आपका सिलेक्शन होगा, ओके। ये सब मेन इंपॉर्टेंट है। और आंसर की भी आपको दी जाएगी, तो आप चेक कर सकते हैं आपने कितने आंसर सही किए हैं, कैसा आपका एग्जाम हुआ है, ठीक है, वो भी आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। और एग्जाम सेंटर भी आप लोग अपने स्टेट के लिए, अपने जिस भी स्टेट से आप लोग अप्लाई करेंगे उस स्टेट के अकॉर्डिंग आप लोग अपना एग्जाम सेंटर फिल कर सकते हैं।
और अभी EPFO ने जो एग्जाम का पैटर्न, जो सिलेबस है ना, वो कुछ भी अभी डिक्लेयर नहीं किया है। तो जैसे ही वो कुछ सब कुछ डिक्लेयर होता है उसके अकॉर्डिंग मैं आपके लिए एक एक्स्ट्रा वीडियो लेके आऊंगी, न्यू वीडियो लेके आऊंगी कि क्या-क्या सिलेबस आपको दिया गया है EPFO की तरफ से एग्जाम के लिए। तो उसको हम अलग से डिस्कस करेंगे, फिर अलग से उसके लिए एक अलग वीडियो आएगा। ओके, तो सभी कुछ इसमें डिस्कस कर लिया है कि ऑनलाइन आपने फॉर्म फिल करना है और कितनी वैकेंसीज हैं और स्टेट वाइज कितनी है, सभी कुछ, ठीक है।